देखिए समझिएगा आप यहां पे, मैं आपको इस क्वेश्चन की ट्रिक भी बताऊंगा और इसका बेसिक भी बताऊंगा कि ऐसा हम क्यों करते हैं, है ना। ट्रिक इसकी बहुत आसान है। टॉम लिख दिया, जेरी लिख दिया। टॉम आठ जंप लगाता है तो जेरी छह जंप लगाता है। टॉम सेवन जंप चलता है तो जेरी उतनी देर में फाइव। और इसकी ट्रिक होती है क्रॉस मल्टीप्लाई। एट फाइव जा फोर्टी, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, टू से कैंसिल करेंगे तो रेशो आएगा ट्वेंटी रेशो ट्वेंटी वन। ये स्पीड का रेशो होता है और ये आंसर है। इतना सा काम है। टॉम एट जंप लगाएगा, जेरी छह लगाएगा। टॉम सेवन जंप्स में जो डिस्टेंस कवर करता है, जेरी फाइव जंप्स में कवर करता है। तो एट फाइव जा फोर्टी, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, और कैंसिल हो सकते थे, twenty twenty one, answer is twenty ratio twenty one. ये ट्रिक हो गई। मैं आपको इसका तरीका बताता हूं कि ऐसा हम क्यों करते हैं, है ना। Just try to understand concept behind this trick, है ना। सुनिए, क्योंकि यह भी आपको पता होना चाहिए ऐसा क्यों करते हैं, उसके पीछे लॉजिक समझिए। यहां होता यह है कि जब टॉम जेरी का पीछा करता है तो टॉम एट जंप लगाता है, जेरी छह जंप लगाता है, है ना। मतलब यहां पे टाइम सेम है। ये इनडायरेक्ट हमें पता चलेगा कि सेम टाइम में अगर टॉम जो है एट जंप्स लगाता है तो जेरी कितनी जंप लगाता है, जेरी छह जंप लगाता है। मतलब टाइम दोनों का सेम है। अच्छा, एक बात और बताओ कि आपको चाहिए स्पीड का रेशो। स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, हाँ या ना? स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो हमें एक टॉम का, टॉम की स्पीड चाहिए और जेरी की स्पीड चाहिए। सुनते जाना पूरा, है ना। अच्छा, टॉम कितना डिस्टेंस चलेगा नहीं पता, टाइम कितना है नहीं पता, जेरी कितना डिस्टेंस चलेगा नहीं पता, टाइम कितना है नहीं पता। टाइम हमें नहीं पता, लेकिन दोनों सेम टाइम में चल रहे हैं तो टाइम दोनों का सेम आएगा। मान लो यहां एक घंटे आएगा तो यहां भी एक घंटे आएगा, तो यहां पे टाइम से टाइम जो है कैंसिल हो जाता है, टाइम से टाइम कैंसिल हो जाएगा। मतलब आपको सिर्फ ये पता लगाना है कि डिस्टेंस कितनी है, क्योंकि उससे रेशो आ जाएगा। अरे ये एक घंटे चलेगा तो ये भी एक घंटे चलेगा, ये दो घंटे चलेगा तो ये भी दो घंटे चलेगा, क्योंकि आपसे क्या बोला है, जितने टाइम में जेरी चलता है उतने टाइम में टॉम चलता है, मतलब टाइम सेम है, तो टाइम से टाइम जो है कैंसिल हो जाता है। तो आपको सिर्फ डिस्टेंस का रेशो निकालना है कि वो कितनी डिस्टेंस कवर कर रहे हैं, उससे हम उनकी स्पीड पता लगा लेते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ गए। अब देखो, टॉम ने एट जंप लगाई, एट जंप लगाई, लेकिन एक जंप में कितना, एक जंप में कितनी डिस्टेंस चलेगा और ये एक जंप में कितना चलेगा, बस ये हमें और पता चल जाए। तो सेकेंड लाइन पढ़ो, टॉम जितने डिस्टेंस सेवन जंप्स में कवर करता है, जेरी उतना ही फाइव जंप्स में कवर करता है। तो टॉम को यहीं रहने दो, जेरी को इधर ले आओ, फाइव को उधर ही रहने दो, सेवन को नीचे ले जाओ। ये पता है क्या है? ये इनकी डिस्टेंस का RATIO है, ये इनके द्वारा तय की गई दूरी का अनुपात है। इसका मतलब क्या है कि टॉम अगर एक जंप में पांच चलेगा तो जेरी एक जंप में सात चलेगा। तो फिर सुनना, टॉम आठ जंप लगाता है जबकि एक जंप में कितना चलता है? पांच, मतलब ये फोर्टी चलेगा। जेरी एक जंप में चलता है, आप इसको मीटर भी एज्यूम कर सकते हो, इसको आप मीटर एज्यूम कर लो। तो जेरी एक जंप में सात चलेगा तो छह जंप में कितना? फोर्टी टू। तो टॉम की डिस्टेंस कितनी आ गई? Forty upon time. जेरी की डिस्टेंस कितनी आ गई? Forty two upon time. Time से टाइम कैंसिल और दो से ये दोनों कैंसिल होंगे, आंसर आपका सेम आएगा। शायद आपको लॉजिक समझ में आया हो, ठीक है। एक जंप में हमारे टॉम भाई साहब पांच मीटर चलेंगे तो जेरी एक जंप में सात चलेगा, जबकि टॉम आठ जंप लगाता है, एक जंप में फाइव मीटर तो एट जंप्स में फोर्टी मीटर, जेरी एक जंप में सेवन मीटर तो सिक्स जंप्स में फोर्टी टू मीटर। तो ये आ गई डिस्टेंस, टाइम दोनों का सेम है, टाइम से टाइम कैंसिल हो गया, स्पीड का RATIO is twenty ratio twenty one. तो ये बेसिक है, क्यों ऐसा करते हैं, लेकिन इतना करके टाइम अपने को वेस्ट नहीं करना है, सिंपल सी ट्रिक लगाना है। कारण मैंने आपको बता दिया, क्योंकि एक्चुअल में एट का मल्टीप्लाई फाइव में होता है और सिक्स का मल्टीप्लाई सेवन में होता है। Eight into five, six into seven, सीधा आंसर आ जाएगा।